को मारना है।
तो हमारे भाई बोलते हैं कि भैया GROZA मतलब सिर्फ पाँच ही बंदे तो पेलने हैं, और मैं, मैं इतना बेवकूफ, मैं सुन लेता हूं बात, यहां पे मेरी गलती है। और तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back, back the welcome, और स्वागत है आपका एक brand new PUBG दो mobile gameplay video में, जो भैया इतनी इंटेंस है ना कि क्या ही बताऊं। मतलब चार बंदे आते हैं, मैं उन्हें पेलता हूं, उसके बाद चार और आ जाते हैं, हम उन्हें भी संभालते हैं, उसके बाद एक और स्क्वाड। तो भैया टोटल गलत सीन होने वाले हैं। और आपको पता ही है यार, मतलब मेरे साथ गलत सीन ना हो ऐसा कभी दिन जाता नहीं है। फिलहाल मैं मिलिट्री आ रखा हूं और देखो किस कदर मैं एमओ बर्बाद करता हूं यहां पे। अभी
मतलब ज़ीरो
अभी एक बंदे को पेलने के लिए मैंने 40-50 गोलियां बर्बाद कर दी है ना। फिर बाद में भैया जब गोली नहीं होगी ना, जो दिक्कत होगी वो अलग होगी, लेकिन क्या करें, ढीठ है, गोली तो चलानी पड़ेगी। ऊपर आता हूं, एके वगैरह मिल जाती है तो सही है यार, अब घुस के पेल सकता हूं मैं इनको। और अब मैं यहां पे एकेएम की गोलियां बर्बाद कर रहा हूं। अब ये बंदा कौन था, ये निहत्ता नंगा बंदा कौन था? तो देखो अगर आपको याद होगा, जैसे मैं उतरा था ना, तुम्हारे भाई ने 40-50 गोलियां बर्बाद कर दी थी, इसी बंदे पे की थी। तो ये रिवाइव वगैरह हो गया होगा यहाँ पे, है ना। मैंने बोला यार देखो एक बार तुम पे बहुत गोली बर्बाद कर चुका हूं मैं, 50 गोली, अरे भैया हलवा नहीं है, वो भी उतरते ही 50 गोली उस बंदे पे बर्बाद की। तो मैंने बोला क्यों ना थोड़ी गोली बचा लेता हूं, एक ही सर पे हेडशॉट पेला, भाई बाहर भग रहा था, सीधा लगा और सीधा पेटी बन गई भाई की। खैर उसके बाद इसी घर पे बाकी बंदे भी बैठे हुए हैं, तो यार मैं तैयार हूं गोलियां बर्बाद करने के लिए। अब हमारे भाई हमसे यहाँ पे ठीपीपी ठीपीपी खेलेंगे, है ना। बिल्कुल यहाँ पे बैठा था, देखो अगर बगैर देखे आता ना मैं, ये सीधा पेटी बनाता, बिल्कुल हरा धुआं यहीं निकल जाता। लेकिन मैंने देखा अच्छा यहाँ पे बैठे हो, सीधा सर पे दो चार गोलियां पेली, पेटी बनाई। अब उनकी बारी जो बाकी बचे हैं यहाँ। और यहाँ पे मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन मैंने बहुत देर में गोलियां चलाई। सालों पहले मुझे गोली पेल देनी चाहिए थी, लेकिन कोई नहीं यार, बंदा अंदर आ चुका है और कैंप बिठा दिया भाई ने, तो हम भी जाएंगे अंदर। और ये लौंडा एसकेएस वगैरह पटका रहा था, ठीक है। मैंने देखा यार किसको मार रहे हो, मैंने सोचा ठीक है यार इसने किसी को नॉक किया होगा। मैं पीछे मुड़ा, धैड़ बैठ, बिल्कुल मैंने आधा सेकंड भी नहीं लिया, मैं पीछे मुड़ा देखने के लिए कि भाई कौन नॉक है, किल चुराता हूं। और देखा तो भैया पेटी बन चुकी थी, तो मैंने बोला भैया ऐसे कैसे चलेगा, उस बंदे की पेटी बनाई। लेकिन अभी यहाँ पे काफी सारे बंदे बाकी हैं भैया, दो ढाई पता नहीं कितनी स्क्वाड है यहाँ पे, तो उनसे भी लड़ेंगे और उसके बाद कहीं और जाएंगे रस रूस करने, बिल्कुल बदतमीजी से। और अब देखो गलत सीन होने वाले हैं यहाँ पे।
अब देखो मुझे बाकियों का नहीं पता, लेकिन ये बंदा ना इंडियन आइडॉल जरूर जाएगा भाई, सौ प्रतिशत लिख के ले लो मेरे से, क्योंकि जिस हिसाब से ये नच रहा था ना भाई, अलग लेवल पे था वो। और जिसको नहीं पता नहीं ये कौन सा टाइम है, मैं बताता हूं, ये है बहाना टाइम। ये वही टाइम होता है यार जब मैं नॉक हो जाता हूं, उसके बाद एक सड़ा सा बहाना देता हूं, है ना। लेकिन इस बार मुझे सही में समझ नहीं आया भाई, मैंने इतनी गोली पेली, मैं इधर पेल रहा हूं बंदा उधर जा रहा है, मैं उधर गोलियां पेल रहा हूं बंदा इधर आ जा रहा है भाई। आखिर में उसने नेट खींचा, मैंने सोचा ठीक है यार हेड पैड नॉक करता हूं, कवर में आता हूं, क्योंकि कोई पीछे से एस एल आर पटका रहा है भाई। उसके बाद भी गोली नहीं लगी, तो मैंने बोला भैया अब तो तमीज से खेलना पड़ेगा, क्योंकि भाई दूर से बंदे स्नाइपिंग वगैरह कर रहे हैं और हम पे रस हो चुका है। तो देखो कैसे पेटियां बनेंगी अब यहाँ पे। अभी यहाँ पे ना मुझे पता नहीं क्या हो गया था भाई, मैं ऐसे खेल रहा था जैसे मैंने कोई महंगा गत्ता फूका हो, सस्ता नहीं, मतलब मुझे हेल्थ की परवाह नहीं, मुझे बस बंदों की पेटी बनानी थी।
एक और है ना।
यहां पे तुम्हारे भाई ने अभी दो ढाई स्क्वाड के बंदे पेल दिए बगैर हील करे। ठीक है, हीलिंग मेरे पे पड़ी थी शायद बैंडेज वगैरह, लेकिन बगैर हील करे मैंने इनको पेल दिया है ना। ढीठता की सीमा देखो, लेकिन मुझे उस बात की खुशी नहीं है, मुझे इस बात की खुशी है कि भैया ये जो S L R S K S वाला बंदा था ना यार, इससे बदला ले लिया। और मुझे नहीं पता क्यों मैंने ऐसी हरकत की यार, बैंडेज वगैरह भी पड़े हुए थे, बैंडेज साइड में एक कोने में चुपचाप से ये दो लड़ रहे थे स्क्वाड, चुपचाप से हीलिंग करने की बजाय मैंने बोला यार सबको मैं ही पेलूंगा। आपके साथ भी कभी होता होगा यार, अगर आप नॉक होते हो ना भाई, या तो आपको गुस्सा आएगा या तो फट के चार हो जाएगी। तो फट के मतलब फट तो रही थी यार, है ना, कि मैं ठिल जाता तो यार वीडियो कैसे बनती, लेकिन भैया गुस्सा भी आ रहा था। तो यहाँ पे आया मैं, सबको पेटी बनाई और आखिर का तो जो थोड़ा जो बचा हुआ गुस्सा था इस बॉट बूट पे निकाल लिया, है ना। क्या कर सकते हैं यार, मतलब बॉट को पेलना भी जरूरी है, केडी का भी ध्यान रखना है यार। खैर उसके बाद मिलिट्री खाली हो जाते हैं तो मैं जा रहा होता हूँ गाड़ी ढूंढने, है ना, जो कि बहुत आलस का काम है, लेकिन मेरे साथ ये होता है उसके बाद।
गाड़ी आई। यही था क्या?
और देखो मैं मजाक भी नहीं कर रहा, मैं सच बता रहा हूं, ये जो मेरे ग्यारह किल है ना, ग्यारह किल से ज्यादा खुशी मुझे इस बात की हो रही है कि ये बंदा गाड़ी लेके आ गया मेरे लिए। भाई पता नहीं क्यों, लेकिन जब भी मैं यहाँ आता हूँ ना मिलिट्री रैली भैया गाड़ी ही नहीं मिलती, दूर दूर तक भगना पड़ता है, तब तक बंदे ठिल जाते हैं आपस में लड़के, और किल के नाम पे, वीडियो के नाम पे कद्दू भी कुछ नहीं बनता। मतलब होता है ना भाई जिंदगी में कहीं शादी होती है ना, काफी दूर होती है वो जगह और आपको पैदल जाना होता है, लेकिन क्योंकि भैया फ्री का खाना है तो यार पैदल भी जाएंगे बोल के आप घर से बाहर निकलते हो ही, उतने में ही आपका एक वेला दोस्त मिल जाता है और वो उस पर गाड़ी होती है यार, तो आप साथ में बैठ के जाते हो। बस यहाँ पे फर्क इतना था, अब मैं बस बंदे पेलने जा रहा हूँ और जो गाड़ी लाया उसको मैंने वहीं पे पेटी बना दी उसकी और यहाँ पे आ गया हूँ। खैर इसके बाद देखो यार, पता नहीं क्यों जब भी मैं खेलता हूँ ना यार, कहीं पे भी जब भी मुझे किल नहीं मिल रही होती ना, मैं इस पहाड़ी पे आ जाता हूँ, और जब भी आता हूँ ना भाई हमेशा कुछ ना कुछ गलत और किल जरूर मिलती है। तो देखो यार यहाँ पे क्या होता है। यहाँ पे ना मुझे बहुत दुख होता है और भाई जो गुस्सा आ रहा होता है ना अलग लेवल पे होता है यार। मतलब यहाँ पे मैंने चार बंदे पेले और बस तीन की किल मिली, क्योंकि ये जो पीछे बैठे हैं ना भाई, ये किल चोरी कर गए।
शॉपिंग मॉल के राइट में लौंडे।
और भाई तुम्हारे भाई ने बदले की आग में भैया उस गुस्से में, उस दुख में, किल चोरी होने के दुख में भाई दो ढाई बंदे ऐसे ही नॉक कर दिए। मतलब एक की तो सीधा पेटी बनाई भाई, सारा गुस्सा उस पे निकाला पेटी बना के। उसके बाद बाकी दो बंदे भैया चलाए जा रहे गोली। मैंने बोला यार मेरे पे कार 98 है, ठीक है भैया हलवा थोड़ी चल रहा है यहाँ पे। तो भाई लोग देखो यार इस चीज के लिए ये खतरनाक जो शॉट थे ना यार, एक लाइक तो बनता है, पेल दो यार लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो। और तब तक मैं इन बंदों को पेलने की कोशिश करता हूं यहाँ पे। और जिस बंदे को अभी नॉक किया ना भाई, ये वही बंदा था जिसने बेशर्मी से किल चुराई थी। और इसको मैं बहुत गोली पेलता हूं, ठीक है। अब पता नहीं क्यों कब कैसे वो नॉक नहीं होता, लेकिन कोई बात नहीं यार, मेरा सफल हो चुका है काम यहाँ पे। क्योंकि देखो इस बंदे की पेटी बना के ना, ये नीले कपड़ों वाला बंदा भाई, इसकी पेटी बना के जो जो मिला है ना मुझे, जो सुकून मिला है यार, अब मैं अगर ठिल भी जाऊंगा ना, मेरी यहाँ पे पेटी बन जाएगी, कोई नहीं यार, मेरी जिंदगी सफल हो चुकी है, मेरा ये मैच सफल हो चुका है, क्योंकि उस बंदे की पेटी मैं बना चुका हूं जिसने किल चुराई थी। लेकिन अब क्या करें यार, देखो बाकी बंदे जिंदा हैं तो उन्हें भी पेलना पड़ेगा ना यार, किल कैसे बढ़ेगी, केडी कैसे बढ़ेगी। तो बंदा दिखता है मुझे एक, और जिस हिसाब से ये उधर से पीक पाक कर रहे होते हैं ना, मैं समझ जाता हूं कि भाई ये लोग लड़ना चाहते हैं, ठीक है। उनके पीछे शायद गाड़ी भी पड़ी है, लेकिन उन्हें ये अच्छे से पता है यार गाड़ी में बैठेंगे तो यहाँ पे मैं हलवा बनाने तो बैठा नहीं हूँ, है ना, पेटी बनाऊंगा बिल्कुल। तो वो लोग गाड़ी में नहीं बैठ रहे हैं। और देखो यार अब जो मैं नेट करूंगा ना भाई, मजा आने वाला है, बिल्कुल जहर नेट होगा। मैं जानता हूँ सस्ते नेट होते मेरे, लेकिन भैया ये वाला नेट ना मुझे नहीं पता कब क्यों और कैसे, लेकिन बहुत महंगा होता है। तो भाई खतरनाक सीन होने वाले, मजे करो बिल्कुल।
हम्म।
यहाँ पे ना पहले मुझे लगा था कि भाई एक ही बंदा है, ठीक है, लेकिन मैं देखता हूँ भैया किल 18 हो चुकी है, तो पता चलता है यहाँ पे असल में दो बंदे बैठे पड़े होते। देखो भाई कैसे किनारे में कैसे चिपक के दुपक के बैठे थे कि भैया नेट आ रहा है यार, हट जाओ, फट रही है मेरी। तो नेट फटता है, उसके साथ साथ ये भी फटते हैं, दोनों बंदे ठिल जाते भाई। मुझे नहीं पता क्यों कभी कभी भैया खतरनाक टाइप के नेट लग जाते, या तो नेट लगेंगे ही नहीं, एकदम बंदे के मुंह के सामने नाक के नीचे नेट फेंकूंगा ना मैं, तब भी बंदा नहीं फटेगा कभी कभी। और कभी कभी भैया अचानक से दो बंदे ठिल जाएंगे। तो सही है यार, मतलब दिक्कत है नहीं। अपने भाई ने कार 98 रिलोड कर लिया है। कार 98 बहुत कम है यार, और लेवल 3 के हेलमेट नहीं थे इनके पास मेरे ख्याल से, है ना, जो कि काफी सही है यार, क्योंकि लेवल 3 का हेलमेट और मेरा कार 98 की दुश्मनी यार अलग लेवल पे है, जन्मों जन्मों की है। खैर उसके बाद यहाँ पे बहुत लूट पड़ी होती है ना, अंधी लूट होती है बिल्कुल, तो मैं बिल्कुल हाथ पांव सारा स्क्रीन में पेल देता हूं ताकि जितनी भी लूट हो उठा सकूं, और उतने में ही एक और स्क्वाड आ जाती है यहाँ पे।
चल
अब ये जो स्क्वाड आई है ना भाई, ये अच्छे बंदे हैं, मतलब भाई ये ऐसा नहीं है कि भाई किसी को नॉक कर दिया तो वो छोड़ के चल देंगे, नहीं यार, उसको रिवाइव दिया जाएगा। तो यहाँ पे वो रिवाइव की कोशिश करेंगे और हम पेटी बनाने की। और यार मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन चलती गाड़ी से गोलियां चलाने में ना अलग ही मजा आता है, चाहे गोली लगे ना लगे, हजार गोलियां बर्बाद हो, लेकिन यार अगर कोई ठिलता है ना भाई, मजा टाइप आ जाता है। खैर ये लोग स्मोक वगैरह कर रहे थे यहाँ पे, मैंने बोला ठीक है यार, लेकिन स्मोक से कद्दू कुछ नहीं हो पाएगा भैया, गाड़ी लेके आ गए हैं हम। वैसे काफी सही बंदे थे यार, मतलब रिवाइव वगैरह करने की कोशिश की, मैं होता तो भैया छोड़ के भग देता। मैं देखो यार मिट्टी दिल इंसान, मैं बोलता ठीक है भाई नॉक हो गए कोई बात नहीं यार, तुम्हारा भाई chicken करेगा, और मैं निकल लेता यहाँ से। वैसे ऐसा मत करना यार, क्योंकि जो गालियां पड़ती है ना अलग लेवल पे पड़ती है, तो अगर बचा सको तो बचा लो, और अगर नहीं बचा सकते ना भाई, लेकिन आपका टीममेट जो नॉक हुआ है वो आपको पता है यार वो गालियां देगा, तो बचाने का नाटक करो। मतलब जरूरी थोड़ी है यार कि वहां जाना यार, बोलो भाई मैं आ रहा हूं, और पड़े रहो एक जगह पे। या तो भैया वो होता है ना भाई, जब गेम नशे करता है, बोल दो भैया मेरे गेम ने नशे दे दिए, लैग लूग हो गया है ना। अब वो भी क्या बोलेगा, देखो यार संभल के खेलो, गालियां नहीं पड़नी चाहिए जिंदगी में। खैर वो सब छोड़ो यार, उसके बाद मैं इधर पे आ जाता हूँ। यहाँ पे बंदे गोली वगैरह चला रहे हम पे। तो देखो यार गोली चली है, किल मिलेगी, केडी बढ़ेगी, पेटियां बनेंगी, तो बिल्कुल यार लड़ाई बिल्कुल करेंगे हम। तो यहाँ पे मेरे सामने एक बंदा खड़ा है और तैयार हो जाओ मेरे हद से ज्यादा सस्ते स्प्रे के लिए। मुझे पता है यार, मुझे पता है बहुत ज्यादा सस्ता स्प्रे था, मुझे खुद पे शर्म आ रही है, लेकिन क्योंकि बेशर्म और ढीठ होने के कारण यार मैं रुकता नहीं यहाँ पे बिल्कुल। और किस्मत ऐसी कि मैंने सोचा चलो गलती से हेडशॉट दे दूंगा, भाई का बस कंधा दिख रहा है। और वो सस्ता स्प्रे यार, शर्म मुझे बहुत आई, लेकिन क्या करें यार, आगे बढ़ना पड़ेगा। कोई नहीं यार, एक आध स्प्रे हो गया सस्ता, आगे तमीज से करेंगे। और वैसे भी यार बंदे की पेटी बना दी तो चलता यार, मतलब उस भाई पे GROZA थी, अगर मैं वापस नहीं आता ना कवर में, अगर मैं वहां पे बेशर्मों की तरह पीक करके बैठा रहता तो मेरी पेटी बनना तय थी। लेकिन तुम्हारे भाई ने आखिर में भैया दोबारा पीक किया, झाड़ी में एडजस्ट उडजस्ट करके पेल ही दिया बंदे को, पेटी बनाई दी। और भाई लोग यार अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया ना यार, देखो तीन तीन स्क्वाड से लड़ा तुम्हारा भाई, भाई की किल भी चोरी हुई यार। देखो दुख मुझे बहुत हुआ है किल चोरी का, तो यार एक लाइक पेल दो, क्योंकि क्या पता आपका एक लाइक तुम्हारे भाई का दुख कम कर दे। और ये थी मेरी ओवर एक्टिंग है ना, लेकिन यार सही बता रहा हूँ, लाइक कर दो यार, मजा आ रहा है तो लाइक ठोक दो। और मुझे पता है आपको मजा आ रहा है तभी तो देख रहे हो यार यहाँ तक, तो दैट पैड पे लो लाइक और तैयार हो जाओ एक और गलती से हेडशॉट के लिए।
ओह। लॉल गलती से कूद गया मैं।
यहां पे मैं बताता हूं असल में क्या हुआ। देखो असल में ये हुआ, जैसी मेरा गलती से हेडशॉट पड़ा ना उसे, उस बंदे की फट गई बुरी तरह, मतलब इतना घबरा गया वो बंदा, उसने बोला भैया हमारा शॉट तो लगा नहीं, मेरी हेल्थ ऐसी की तैसी हो गई है, धैड़ पैड कवर में जाऊंगा। और कवर में जाने के चक्कर में उसने भैया जंप जुम्प का बटन दबा दिया होगा, भाई सीधा नीचे कूदे और मैं सीधा यहां पे आ गया इनकी पेटी बनाने। और यहां पे जिस बंदे को मैंने बाहर नॉक किया था ना, बहुत जल्दी इतनी तेजी में ये ऊपर आया, पता नहीं कैसे भाई मेरे से पहले ये ऊपर पहुंच रखा था और मैं भगते हुए आ रहा हूं और ये रेंगते हुए आया यहां से। खैर आ गया होगा यार, वो सब छोड़ो। उसके बाद अगर आपको याद होगा एक बाहर बंदा था जिसपे मैंने सस्ता स्प्रे दिया था, उस पर GROZA थी। तो मैंने बोला अपने भाई को कि यार मैं जा रहा हूं GROZA लेने, तो हमारे भाई ने कुछ ये बोला मुझे,
मत ले बे अब।
बस पाँच ही तो मारना है।
तो हमारे भाई बोलते हैं कि भैया GROZA मतलब सिर्फ पांच ही बंदे तो पेलने हैं, और मैं, मैं इतना बेवकूफ, मैं सुन लेता हूं बात, यहां पे मेरी गलती है। और देखो मैं हमेशा बोलता हूं यार, अगर GROZA और एडब्ल्यूएम कहीं पे पड़ी है और आपने उसे नहीं उठाया ना, तो जो पाप चढ़ेगा ना उसके लिए तैयार रहना। और हाँ, क्योंकि मैंने भी नहीं उठाया तो दोनों को, दोनों को यहाँ पे पाप चढ़ने वाला भैया, गलत सीन जरूर होंगे हमारे साथ। और ये देखो एक बंदा भगते हुए आ रहा है यहाँ पे, और ये बंदा ना बहुत बहुत ज्यादा गलत जगह में फंस चुका है अभी। अब देखो उसकी तो हमने पेटी बना दी, ठीक है, गाड़ी की कोई इज्जत नहीं की, हमने बोला यार अपने पे एक गाड़ी पड़ी है, फोड़ दो इनकी गाड़ी, और इनकी थी भी कि नहीं पता नहीं यार, बस फोड़ दी, पेटी बन गई उसकी, हम खुश हैं अभी। लेकिन भैया खतरनाक सीन होते हुए, गलत सीन होते हुए टाइम नहीं लगता, कभी भी कुछ हो जाता है, इसलिए अपने रिस्क में करना मैं हमेशा बोलता हूँ यार, GROZA दिखे उठा लो, एडब्ल्यूएम दिखे उठा लो यार, क्योंकि वो दोनों गन हलवा नहीं है यार, मजाक नहीं करना उनके साथ। और क्योंकि मैंने यहाँ पे गलती की तो मुझे भुगतना जरूर पड़ेगा यार, तो आपको भी देखने को मिलेगा क्या सीन होंगे, बराबर पाप चढ़ेगा हमें। खैर उसके बाद जोन अपना साथ नहीं देता है ना, देगा भी कैसे यार, गलत सीन किए हैं तो सजा तो मिलेगी। तो मैं बोलता हूँ कोई नहीं यार, जोन में जाके पेलेंगे, मैं जोश में हूं अभी, क्योंकि भैया गेम बढ़िया जा रहा है, अच्छे खासे बंदे पेल रखे हैं। और टेंशन मत लो यार, तुम्हारा भाई chicken छूटने नहीं देगा, लेकिन chicken करते हुए जो दिक्कतें होंगी ना यार, देखने लायक होंगी। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, सामने हमें दो तीन बंदे दिखते हैं, तो हम बिल्कुल अपने चौड़ में बिल्कुल हमेशा की तरह गाड़ी रोकते हैं ओपन में और धैड़ पैड़ गोलियां चलाना शुरू करते हैं। और यहीं पे गलती होगी अब। अब यहां पे हमने गाड़ी तो चौड़ में रोक रखी है, लेकिन सामने तीन बंदे हैं। और यार मेरी सस्ती गणित के हिसाब से यार, जो पांचवी फेल होके मैंने जो भी मैथ सीखी है ना भाई, उसके हिसाब से एक और बंदा बाकी है जो कि आगे नहीं है और वही गड़बड़ करेगा।
गाड़ी वाला आएगा।
चलो भैया मेरा तो हो गया, ठीक है, मुझे मेरी कर्मों की सजा मिल गई है, GROZA ना उठाने की सजा मिल गई है। लेकिन याद रखना यार, सिर्फ मुझे मिली है अभी और उस बंदे को नहीं मिली है जिसने बोला अरे मत उठा यार, अभी तो पांच ही बंदे ठिलाने। कभी भी कभी भी आपको कोई ऐसा दोस्त बोले ना भाई, उसे सीधा म्यूट करो, उस पर नेट फेंको, क्योंकि यार ऐसे सीन होंगे अगर आप GROZA नहीं उठाओगे, है ना। GROZA होती तो मैं शायद उन्हें ना पेल पाता यहाँ से, कोई नहीं यार, लेकिन मैं नॉक नहीं होता क्योंकि मुझे सजा नहीं मिलती। खैर मुझे मिल गई है, और जैसा कि मैंने बोला एक बंदा अभी भी जिंदा है जो कि आगे नहीं है, और वो गलत सीन करेगा, और वो किस चीज से गलत सीन करेगा वो आप देखना, क्योंकि आपको पता है यार मैंने GROZA नहीं उठाई है। दिमाग में ये बात याद रखना, हमने GROZA का अपमान किया है तो यार भुगतना पड़ेगा। और देखो यार, आप देखो, आपको समझ आ जाएगा मैं क्यों बोल रहा हूं ये सब। देखो यार
फोड़ने दे। वो ये बंदा इधर लेटा हुआ है। फक यार। भाई क्या था ये? तो अच्छा हुआ मैं पीछे था लॉल।
अभी पता है इस चीज पे ना मैंने गेम के टाइम ज्यादा ध्यान नहीं दिया था, लेकिन जब अभी देखा ना मेरे टीममेट को नॉक किया गया GROZA से, और हमारे भाई ने किस गन की बेइज्जती की थी, GROZA की। बोला यार पांच ही बंदे जिंदा यार, एम फोर से पेल देगा तू, तो सजा मिल गई है हमारे भाई को भी। खैर आगे वाले बंदे जो जिनको मैंने अभी नॉक किया वो भी हमें पेल रहे थे, तो यार यहाँ पे ना मैं बहुत मुश्किल से बचाऊं, मैं आधे सेकंड की वजह से बचाऊं। यहाँ पे देखो क्या हुआ, जो GROZA पीछे से पटका रहा था ना बंदा, अगर मैं हील करके उसे पेलने की कोशिश करता तो ये लोग मुझे मार देते, है ना। और बच गया यार मैं कैसे तैसे यार, माफ कर दिया गया है इस बार मुझे GROZA ने, है ना। अगली बार से कभी भी जिंदगी में कुछ भी हो, चाहे मेरी पेटी बने, मैं GROZA जरूर उठाऊंगा अब। और आखिरकार भाई आखिरकार chicken chicken हो गया। एक टाइम के लिए तो मुझे लग रहा था ना हो पाएगा इस मैच में, है ना। मतलब पीछे से भैया वो बंदा जिसको हमने गाड़ी में पेला था, याद है गाड़ी को फोड़ के एक बंदे को पेला था, पेटी बनाई थी, ये उसी बंदे का टीममेट था जो कि इधर पे आया, लेट रखा था, पीछे से भाई रेंगते हुए आए और सीधा GROZA पेली हमारे भाई के। वो तो अच्छा हुआ भाई मैं पीछे टाइम पे चला गया, GROZA ने माफ कर दिया मुझे। अब से कुछ भी हो यार मैं अपने टीममेट की बात नहीं मानूंगा, ठीक है। GROZA है उठा लो, एक बंदा जिंदा हो, आधा बंदा, देखो chicken chicken लिखा आने के बाद भाई मिलता है ना टाइम पचास सेकंड इधर उधर घूमने का, आपको GROZA दिखती है उठा लो, क्योंकि मैं नहीं चाहता आपके साथ कुछ गलत हो यार, पाप चढ़ता है यार। और अगर आप इस सबको नहीं मानते तो कोई सीन नहीं यार, बढ़िया है, अपनी एम फोर सकारेल चलाओ, कोई सीन ही नहीं है। लेकिन याद रखना अगर कुछ भी गड़बड़ हुई ना भाई तो तैयार रहना उस गड़बड़ के लिए। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही। देखो यार मैं सिंपल ये कहना चाहता हूं कि अगर GROZA है, ए डब्ल्यू एम है, ए डब्ल्यू एम और GROZA ना उठाने का कोई मतलब ही नहीं है, कोई लॉजिक लॉजिक बनता ही नहीं है यार, क्यों कोई नहीं उठाएगा उसको। मतलब मैंने मूर्खता करी है ना, मैंने, मैंने बोला यार पांच ही बंदा है, मेरे टीममेट ने बोला भाई पांच ही लौंडे बाकी है, आराम से पेलेंगे। मैंने मान ली बात और गड़बड़ हो गई ना आखिर में। तो जो भी कर रहे हो अपने रिस्क में करना। आज की वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, जाते जाते लाइक के बटन को पेल दो है ना, ताकि आपके साथ मेरे जैसे गलत सीन ना हो। मतलब जरूरी नहीं है यार कि गड़बड़ होगी मैच में, है ना, लेकिन क्यों आप रिस्क लेना चाहोगे यार। मैंने रिस्क लिया, हुई गड़बड़, दिक्कत हुई, तो देख लो यार, और लाइक ठोक दो यार, क्योंकि मुझे इस वीडियो में खुद बहुत मजा आया, तो यार मुझे लगता है आप लोगों को भी मजा आया होगा, तो लाइक के बटन को नीला टैप कर दो। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। यहाँ पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि ऐसे गलत सीन ना भाई मेरे साथ होते रहते, तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बाय बाय।